फ्रेंड सभी नई यूटूबर के दिमाग में यही चीज़ चलते रहता है कि कब उनका 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वाज टाइम कम्पलीट हो जाए और वो अपना चैनल मोनोटाइच करा पाएं तो फ्रेंड यही चीज मेरे साथ भी हो रहा था तो मैंने क्या किया मैंने कुछ दिमाग लगाया कुछ ट्रिक किया जिसकी वज़े से मेरा जो 4000 घंटे का वाज टाइम है वो कम्पलीट हो चुका है 4000 से कहीं जादा मेरा वाज टाइम कम्पलीट हो चुका है तो फ्रेंड आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ और बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा जिससे कि आप बहुत ही आसानी से complete कर सकते हैं फ्रेंड आपको बता दू मेरा एक चैनल और है जिसका नाम है fashion designer इमरान उस चैनल पर मैंने फ्रेंड 4000 घंटे का वाइश टाइम complete करते-करते मुझे 8 से 9 महीना लगया था लेकिन मैंने इस चैनल पर एक मہीने में ही अपना वाइश टाइम 4000 घंटे का जो वाइश टाइम होता है वो complete कर लिया तो किस तरह से complete किया है चलिए मैं आपको बताता हूँ किस तरह से मैंने 4000 गंटे का watch time complete किया है उससे पले फिरेंड आपको बता दूँ मेरा नाम है इमरान इमद अंसारी और आप देख रहे हैं टेकनिकल इमरान जी फ्रेंड आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके वेल आइकन दबा लें जिससे क्या होगा इस तरह की नई-ने वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी और हम आपको इस तरह की यूटूब की नई-ने जानकारी देते रहते हैं तो फ्रेंड आपको पता होगा 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटा जब हमारे चैनल पर कंप्लीट हो जाता है तब जाकर हमारा चैनल मोनोटाइज होता है और इसको करने के लिए फ्रेंड बहुत ही मेनत करना पड़ता है कुछ लोग फ्रेंड तो ऐसे हैं जो 2-2 साल तक अपने चैनल पर काम करते हैं और उनका ये चीज कंप्लीट नहीं हो पाता है बट मेरा जो 4000 गंटे का वाज टाइम है वो नहीं कंप्लीट हो पा रहा है तो उसको बताइए किस तरह से हम कंप्लीट कर सकते हैं तो फ्रेंड आज मैं उन्हीं लोग को बताने वाला हूँ किस तरह से वो अपना 4000 गंटे का वाज टाइम कंप्लीट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से वो अपना 4000 गंटे का watch time complete कर सकते हैं तो friend आपको 4000 गंटा watch time complete करने के लिए सबसे पहले आपके वीडियो पे views आना चाहिए जब आपके वीडियो पे views आएगा तभी जाके आपका 4000 गंटे का watch time complete होगा तो friend सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपके वीडियो पे व्यूज कैसे आएगा तो आपको ये चीज ध्यान देना है कि अपने वीडियो पे आपको व्यूज लाना है तो आपके वीडियो पे व्यूज कैसे आएगा ये मैं आपको बताने वाला हूँ आपको क्या देखना है trending topic देखना है क्या चीज इस समय trend में चल रहा है जो भी इस समय trend में चल रहा है उसके उपर आपको वीडियो बनाना है जैसे friend मैं आपको बता दूँ कुछ दिन पहले dancer सनातन की साधी को लेके बहुत जादा वीडियो बनाए जा रहे थे और उनकी जो भ वाइस टाइम कितना मिला है 16-1700 गंटा वाइस टाइम मिल चुका है तो friend जब वो मेरा वीडियो वाइरल हो गया तो मैंने 2-3 वीडियो उनके उपर इसी तरह से बनाया और सभी वीडियो मेरे वाइरल होने लगे और अच्छे खासे सभी वीडियो पर व्यूज आने लगा और जिससे की मेरा 4000 गंटे का जो वाइस टाइम है वो बहुत ही आसानी से मैंने कम्प्लीट कर लिया तो friend आप जाके देख सकते हैं मेरे चैनल पर सभी जो भी मैंने उनके उपर वीडियो बनाया सभी वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज आये हैं तो friend आपको भी इसी तरह से trending topic पकड़के चलना है और उसको उपर वीडियो बनाना है तो माल लीजे अभी my first vlog के उपर आप वीडियो बना सकते हैं ये भी बहुत trend में चल रहा है इसके उपर आप वीडियो बनाएंगे तो हो सकता है आपकी वीडियो भी viral हो जाए तो friend आप आपकी वीडियो जब viral होगी तो आपके वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज आएंगे जिसकी वज़े से आपका 4000 गंटे का जो वाइस टाइम हो आप बहुत ही आसानी से complete कर सकते हैं तो friend आपको यही चीज ध्यान रखना है कि जो चीज trending मतलब trend में चल रहा है उसी के कौन सी वीडियो वाइरल हो रही है तो friend आप अपने category के हिसाफ से देखेंगे कि आपके category में कौन सा मतलब ऐसा trending topic है जिस पे आप वीडियो बनाएंगे तो आपकी वीडियो भी वाइरल हो सकती है और आपके वीडियो पर भी अच्छे खासे व्यूज आ सकते हैं तो friend आपक तो इसी तरह से वाइस टाइम भी मिल जाएगा जो आप बहुत ही आसानी से complete कर सकते हैं तो friend आपको इस तरह से दिमाग लगाना है इस तरह से आपको trick करना है तभी आपके चैनल पर 4000 गंटे का वाइस टाइम आप complete कर पाएंगे तो friend I hope कि आपको ये वीडियो सही से समझ मे कर देना आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए